Hey guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग TIMER 2 के इंटरप्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आपको नहीं पता इंटरप्ट होते क्या हैं और ये बेसिकली वर्क कैसे करते हैं, तो आप इससे प्रीवियस जो वीडियोस हैं इंटरप्ट की उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। और सेकेंडली आप लोगों को यहाँ पर TIMER 2 के बारे में अगर नहीं पता और इसकी वर्किंग नहीं पता तो आप लोगों को एक बार TIMER 2 के बारे में भी देख लेना चाहिए। तो फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं TIMER 2 के साथ जो इंटरप्ट है वो बेसिकली वर्क कैसे करेगा। देखिए, अगर आप TIMER 2 के साथ इंटरप्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर ज़रूरत होती है अपने ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने की, ठीक है। तो ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर एक SREG register होता है और बेसिकली हम लोगों को SREG register की सेवेंथ बिट होती है, उसको हम आई बिट भी बोलते हैं, उसको 1 करना होता है। फिलहाल हम लोग यहाँ पर Embedded C लैंग्वेज को यूज़ कर रहे हैं, तो Embedded C लैंग्वेज में ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए एक फंक्शन होता है SEI नाम से, तो आप लोग डायरेक्टली उसको वहाँ पर लिख के भी अपने ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल कर सकते हैं। अब ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करने के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर अपने लोकल इंटरप्ट को भी इनेबल करना पड़ता है। आप जिस इंटरप्ट को यहाँ पर यूज़ करना चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को यहाँ पर TIMS के रजिस्टर में जो बिट्स होंगी उनको सेट करना होगा। बेसिकली TIMER 2 के साथ हम लोगों को यहाँ पर दो इंटरप्ट्स मिलते हैं। एक आप लोगों का है TIMER 2 ओवरफ्लो इंटरप्ट और सेकंड आप लोगों के पास यहाँ पर होता है आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट, ठीक है। तो अगर हम लोगों का यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट इनेबल है और साथ में TIMER 2 ओवरफ्लो इंटरप्ट इनेबल है और इस केस में अगर हम लोगों का TIMER 2 ओवरफ्लो करता है तो इस केस में हम लोगों का यहाँ पर एक इंटरप्ट जनरेट होगा और ये इंटरप्ट जनरेट होने के साथ ही हम लोगों का TIFR register में एक बिट होती है TOV2, इसको हम लोग TIMER 2 ओवरफ्लो इंटरप्ट फ्लैग भी बोलते हैं। तो अगर आपका यहाँ पर TIMER 2 ओवरफ्लो होगा तो ये पर्टिकुलर जो बिट है ये आप लोगों की 1 सेट हो जाती है। सिमिलरली अगर आप लोगों ने यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल किया है और साथ ही लोकल इंटरप्ट को भी इनेबल किया है जो कि आपका यहाँ पर आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट होता है, तो इस केस में अगर आप लोगों के TIMER 2 की वैल्यू इक्वल होती है OCR register की वैल्यू के, तो उस केस में हम लोगों का जो CPU है वो एक इंटरप्ट को जनरेट करेगा और इस इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग हम लोगों के TIFR रजिस्टर में एक और बिट होती है O C F two bit. तो जब आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा, मतलब कि TIMER 2 की जो वैल्यू है वो ओ सी आर रजिस्टर के इक्वल होगी, तो उस केस में हम लोगों का जो ये ओ सी एफ टू बिट है ये सेट हो जाती है। फाइनली अगर आपके कोई भी इंटरप्ट फ्लैग यहाँ पर एक्टिवेट होते हैं, मतलब कि अगर आपका ओ सी एफ टू में वैल्यू 1 होती है या फिर टी ओ वी टू में वैल्यू 1 होती है, तो इस केस में हम लोगों का जो Microcontroller है वो बेसिकली जो भी ऑनगोइंग इंस्ट्रक्शन होगी मेन प्रोग्राम में उसको स्टॉप कर देगा और उसके बाद इन इंटरप्ट्स के करस्पॉन्डिंग जो I S R होता है उसमें जो कोड लिखा है उस कोड को ये बेसिकली एग्जीक्यूट करेगा। और I S R में जो भी आपका कोड होगा वो जैसे ही एग्जीक्यूट होगा कंप्लीटली, वैसे ही हम लोगों का जो सी पी यू है अगेन मेन प्रोग्राम को वहां पर रिज्यूम कर देगा। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग अपने टी I am S K register को देख लेते हैं। यहाँ पर टी I am S K का बेसिकली मतलब क्या है, यह है timer counter interrupt mask register, ठीक है। तो ये आप लोगों का जो रजिस्टर है ये बेसिकली तीनों टाइमर्स के साथ शेयर होता है। अगर इसमें आप लोग देखें ये जो दो बिट्स हैं ये आपके बेसिकली TIMER 0 के साथ यूज होती हैं। सिमिलरली यहाँ पर ये जो आप लोगों की बिट्स हैं ये TIMER 1 के साथ यूज होंगी और सिक्स्थ और सेवेंथ नंबर की जो बिट्स हैं ये हम लोगों के TIMER 2 के साथ यूज होती हैं। तो फिलहाल हम लोगों को यहाँ पर सिक्स्थ और सेवेंथ नंबर बिट को ही देखना है। तो यहाँ पर हम लोगों का टी ओ आई ई टू जो है वो basically timer counter 2 overflow interrupt enable bit है। जब भी आप लोग इस बिट को 1 करेंगे और साथ ही जो आपके S R E G register की सेवेंथ बिट होती है अगर आप उसको भी सेट करेंगे तो उस केस में हम लोगों का timer counter 2 overflow interrupt जो है वो इनेबल हो जाता है। और जब भी हम लोगों का यहाँ पर TIMER काउंटर 2 ओवरफ्लो होगा तो उस केस में हम लोगों के TIMER counter 2 overflow interrupt के करस्पॉन्डिंग जो भी I S R में कोड होगा वो कोड बेसिकली एग्जीक्यूट होता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप लोग timer counter 2 overflow interrupt को यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप लोगों को ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना पड़ता है। इसके साथ ही आप लोगों को अपने लोकल इंटरप्ट को भी इनेबल करना पड़ेगा। और जब आप लोगों का यहाँ पर ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में हम लोगों का यहाँ पर जो इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग जो फ्लैग बिट होती है वो 1 सेट हो जाती है। और जैसे ही ये आपका 1 सेट होती है वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर जो I S R है वो एग्जीक्यूट हो जाता है। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास बिट नंबर 7 है। इसको हम लोग O C I E two bit भी बोलते हैं या फिर आप इसको बोल सकते हैं timer counter 2 output compare match interrupt enable, ठीक है। जब भी आप लोगों को अपने TIMER काउंटर 2 के आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट को इनेबल करना होगा उस केस के लिए आप लोगों को सबसे पहले एस आर ई जी रजिस्टर की जो आई बिट होती है उसको 1 सेट करना पड़ेगा और साथ ही आप लोगों को O C I E two जो बिट है इसको भी वन करना पड़ेगा। तो जब आप ये दोनों बिट्स को वन सेट करेंगे तो उस केस में आप लोगों का जो timer counter two compare match interrupt है वो इनेबल हो जाएगा। तो इतना करने के बाद जब भी आप लोगों के T C and T two की वैल्यू इक्वल होगी ओ सी आर रजिस्टर के, तो उस कंडीशन में हम लोगों के T I F R register में जो ओ सी एफ टू बिट होती है वो वन सेट हो जाएगी। और ये सेट होते ही हम लोगों के आउटपुट कंपेयर मैच इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग जो भी I S R है वो एग्जीक्यूट हो जाता है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास T I F R register है। ये बेसिकली आपका timer counter interrupt flag register होता है और टी I am S के रजिस्टर की तरह इस रजिस्टर में भी हम लोगों के जो बिट्स हैं वो शेयर होती हैं TIMER 0, 1 और 2 के साथ। तो फिलहाल हम लोगों के TIMER 2 के लिए सिक्स और सेवेंथ नंबर जो बिट है वो यूज़ होती हैं। तो जो सिक्स नंबर बिट हम लोगों की है ये बेसिकली है T O V two bit, या फिर इसको आप बोल सकते हैं timer counter two overflow flag. ठीक है, तो ये जो बिट है हम लोगों की कब सेट होती है, जब भी आपका जो TIMER काउंटर 2 है वो ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में हम लोगों का टी ओ वी टू जो बिट है वो सेट हो जाती है। और ये जो आप लोगों की बिट है ये बेसिकली क्लियर होती है हम लोगों के हार्डवेयर के थ्रू। जब भी आप लोगों का यहाँ पर इंटरप्ट ट्रिगर होगा तो जो करस्पॉन्डिंग I S R है उसमें जो कोड होता है वो एग्जीक्यूट होता है और कोड के एग्जीक्यूशन के साथ ही हम लोगों का ये जो बिट है टी ओ वी टू ये क्लियर हो जाती है। यहाँ पर दूसरा तरीका ये है कि आप लोग टी ओ वी टू जो बिट है इसको लॉजिकली 1 लिखे अपने प्रोग्रामिंग के थ्रू, तो इस कंडीशन में भी हम लोगों का ये जो बिट होती है वो क्लियर हो जाती है। नेक्स्ट, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ और चीज़ें ध्यान में रखनी है। ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों का जो टी ओ वी टू है अगर वो 1 सेट हो जाए तो आपका I S R execute होगा, ऐसा नहीं है। आप लोगों को सबसे पहले अपने S R E G register की जो आई बिट है उसको इनेबल करना पड़ता है, मतलब कि आपको अपना जो ग्लोबल इंटरप्ट है उसको इनेबल करना पड़ता है। साथ ही आपको यहाँ पर लोकल इंटरप्ट को भी इनेबल करना पड़ता है, जिसके लिए आप लोगों को T O I E two जो बिट होती है टी I am S के रजिस्टर में उसको भी 1 सेट करना पड़ेगा। और इसके बाद आप लोगों का जब यहाँ पर, अ, ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में ही आप लोगों का यहाँ पर I S R execute हो पाएगा। और एक और चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देनी है, जब भी आप लोग अपने TIMER 2 को PWM मोड में यूज़ करेंगे तो उस केस में हम लोगों का जो TIMER काउंटर ओवरफ्लो होता है वो 0 0 के बाद होता है, क्योंकि इस कंडीशन में हम लोगों का जो TIMER काउंटर है वो डाउनवर्ड्स काउंटिंग करता है, मतलब कि इसकी जो वैल्यू है 255 से इनिशियली स्टार्ट होती है और 0 में जाने के बाद वो अगेन वो 255 में आती है।
तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देनी है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर बिट नंबर सेवन जो है वो है ओ सी एफ टू। इसको हम लोग output compare flag two bit भी बोलते हैं। और ये जो हम लोगों की बिट है ये बेसिकली कब सेट होगी, जब आप लोगों के ओ सी आर में जो वैल्यू है वो इक्वल होगी T C N T two register के। मतलब कि यहाँ पर आप करेंगे क्या, बेसिकली आप ओ सी आर जो रजिस्टर है इसमें कुछ वैल्यूज़ डालते हैं, ठीक है। सपोज करते हैं हम लोगों ने यहाँ पर वैल्यू हंड्रेड डाली और इसके साथ ही आप लोगों का यहाँ पर जो है T C N T two जो है उसकी वैल्यू हर एक क्लॉक पल्स के साथ जीरो से one two three and so on बढ़ती रहेगी। तो जैसे ही आप लोगों की ये वैल्यू हंड्रेड होगी तो यहाँ पर आपका कंपैरिजन मैच होगा। तो जैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा उस कंडीशन में हम लोगों का जो ओ सी एफ टू बिट है वो सेट हो जाती है। और ये जो हम लोगों की बिट है ये बेसिकली हम लोगों के हार्डवेयर के थ्रू क्लियर होती है। जब भी आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा तो आपका ओ सी एफ टू जो बिट है वो वन सेट हो जाती है। और वन सेट होते ही आप लोगों का यहाँ पर जो सी पी यू है वो करस्पॉन्डिंग I S R को एग्जीक्यूट करेगा और जैसे ही उसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगा अगेन आपका जो ओ सी एफ टू बिट है वो ज़ीरो हो जाती है। और सेकेंडली अगर आप लोग प्रोग्राम के थ्रू ही अपने इस बिट को क्लियर करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप लोगों ने इस फ्लैग को लॉजिकली वन देना होगा, ठीक है। इसके बाद अगेन आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देना है, ऐसा नहीं है कि आपका जो ओ सी एफ टू है अगर वो वन सेट हो गया तो आपका I S R execute होगा। उसके लिए आप लोगों को फिर से अपना जो ग्लोबल इंटरप्ट है उसको इनेबल करना पड़ता है, साथ ही आपको अपना जो लोकल इंटरप्ट है इसको भी इनेबल करना पड़ता है। इसके बाद अगर आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा तभी आप लोगों का यहाँ पर जो I S R होगा इसके करस्पॉन्डिंग वो एग्जीक्यूट होता है। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।